यूँ तो उत्तर प्रदेश के Farrukhabad में सूबे का सर्वाधिक आलू उत्पादन किया जाता है, लेकिन जिस प्रकार से इस वर्ष किसानों के खेतों में आलू से बम्पर उत्पादन हुआ, ऐसे समय पर किसानों को अच्छा खासा मुनाफा भी हो रहा है। उनका कहना है कि जिस प्रकार से वह इस फसल को तैयार करते हैं, हर वर्ष नुकसान होता था, लेकिन जब से इन्होंने इन किस्मों की आलू की फसल को उगाया है, तब से उन्हें बम्पर उत्पादन भी हो रहा है। तो दूसरी ओर इस समय पर एक हज़ार रुपये प्रति पैकेट की दर से बिक्री हो रही है। ऐसे समय पर किसान बताते हैं कि उन्होंने अपने खेतों में चिप्सोना के साथ साथ ख्याति आलू उगाया है, जिससे न केवल दूसरे आलू के उत्पादन की अपेक्षा बम्पर पैदावार भी हो रही है, तो दूसरी ओर लगातार इनकम भी कमाते नजर आ रहे हैं। जिस प्रकार से फर्रुखाबाद की बेल्ट को आलू का साम्राज्य कहा जाता है, ऐसे समय पर देखिए क्या कुछ कहना किसान का।
गुलाब सिंह पसई नंगला।
कहाँ रहते हैं आप? किस चीज़ की खेती कर रहे हैं आप?
आलू
कौन सा आलू है ये?
ये तो चिप्सोना है।
क्या रेट रहता है इस समय मंडी में?
रेट का भाई मंडी चल रही है इक्कीस से बाईस सौ क्विंटल है।
बाईस सौ पैकेट कितना चलता है इस समय?
पैकेट लगा जाए रहो साढ़े ग्यारह बारह सौ रुपया।
फ़ायदा होता दिख रहा है इस बार?
अब फ़ायदा होता है।
कितनी लागत आ जाती है एक बीघा में?
एक बीघा में यहाँ आई तो लगा दस ग्यारह हज़ार लगभग।
तो जिस प्रकार पहले मौसम में तीस चालीस पैकेट का आलू निकलता था, अब सत्तर तक पहुंच चुका है, क्या देखते हैं आप?
इस साल फ़ायदा है किसान भाइयों को।
बम्पर पैदावार हो रही है।
बम पर फ़ायदा है।
कौन कौन से आलू ऐसे हैं जो अधिक उत्पादन देते हैं?
जैसे ख्याति है पुखराज है मोहन को जे हैं इनमें जैसे कि आलू जाना लिखा तो सत्तर अस्सी पैकेट
इससे फ़ायदा कमा सकते हैं किसान।
हाँ
अभी कहाँ जा रहा है ये आलू?
ये तो जाएगा लखनऊ जाएगा सीतापुर हाँ बिक्री के लिए।
लखनऊ बिक्री के लिए। कहाँ रहते हैं आप?
पसई नंगला।
मैं आपका कहाँ रहते हैं आप?
राम नरेश पता ही नहीं लगा
किस चीज़ की खेती कर रहे हैं आप?
आलू की।
अ, कौन सा आलू है अपने पास?
आलू से सोना को सब ख्याति ख्याति पचास साठ रुपये मतलब सत्तर अस्सी।
ख्याति क्या रहता है आपके पास? कितनी लागत आ जाती है?
अरे आए दस हज़ार रुपये।
जिस प्रकार दूसरे आलू पचास पैकेट तक निकलते हैं, ख्याति अस्सी तक जा रहा, क्या अलग रहता है इसमें?
अलग का ख्याति में ज़्यादा लगन हो देखो बढ़िया होता है।
तो इससे फ़ायदा भी होता है। क्या रेट चल रहा है इस समय आलू का पैकेट?
ख्याति चल रहा नौ सौ रुपये।
और ये चिप्सोना?
सोना बारह सौ रुपये।
तो इस समय फ़ायदा होता दिख रहा है?
ख्याति में फ़ायदा दिखाई दे
ख्याति में फ़ायदा होती है। कहाँ रहते हैं आप?
पता नहीं लगा।
लगातार आलू फसल करते हैं।
हाँ लगा
कितने साल हो चुके हैं?
तीस पैंतीस साल।
उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद से Local18 के लिए सत्यम गटियार की रिपोर्ट।